घर कहाँ हुआ?
कलकत्ता।
बिहार में आके डांस क्यों कर रही है बाबू आप?
मजबूरी है।
मजबूरी है। एक दिन का कितना मिलता है आपको?
पंद्रह सौ।
पंद्रह सौ रुपया एक दिन का मिल जाता है। तो पंद्रह सौ रुपया से चाहे तो इनका अच्छा स्कूल में आप नाम लिखवा सकती है। क्या बनोगे आगे?
हिरनी।
हीरोइन बनना है। मतलब ये बचपन से ही बोलती है कि हीरोइन बनना है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता है।
नहीं, उसको पढ़ाई लिखाई में मन ही नहीं लगता है।
पढ़ाइएगा बच्चे को, वादा कीजिए।
बच्ची को पढ़ाएंगे और डांस भी नहीं कराएंगे।
हम्म। बंगाल की रहने वाली 12 साल की वो बच्ची जो बिहार में आके डांस कर रही है और सोशल मीडिया पर आपने इसका वीडियो अनेकों देखा होगा, लेकिन इसके पीछे आखिर क्या कहानी है, क्या मजबूरी है कि 12 साल की एक बच्ची, जिस उम्र में इस बच्ची को पढ़ाई करना चाहिए उस उम्र में बच्ची जो है कहीं ना कहीं डांस कर रही है और इनका अनेकों लोग आके वीडियो भी बनाते हैं। आज हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिरकार ये एक माँ जो है अपनी बच्ची को जिस उम्र में इनको पढ़ाना चाहिए उस उम्र में डांस क्यों करवा रही है। क्या नाम हुआ आपका?
बुलबुल।
अच्छा बुलबुल, कितनी साल की आप हैं?
बारह।
बारह साल की। आपका घर कहाँ हुआ?
कलकत्ता।
कलकत्ता की आप रहने वाली है, लेकिन बिहार में आके डांस क्यों कर रही है बाबू आप? हाँ, डांस क्यों कर रही है?
बोल बोल बोल,
मजबूरी है।
मजबूरी है। पढ़ाई लिखाई में मन लगता है कि नहीं? हाँ, पढ़ाई लिखाई में तुम्हारा मन लगता है? बाकी बच्चे को देखती होगी स्कूल जाते हुए तो मन करता है कि पढ़ाई करना चाहिए? हाँ, मन नहीं करता है तो फिर पढ़ाई क्यों नहीं करती हो?
करता है।
इज्जत से बतिया।
हाँ, पढ़ाई क्यों नहीं करती हो? पढ़ोगी तब ना आगे बढ़ोगी। तुम्हारे एज में बाकी छोटे छोटे बच्चे जो है पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनका सपना होता है कि हम आगे जाएं, तुम पढ़ाई लिखाई छोड़ के डांस कर रही हो। आप इनकी माँ हुई और इसका ज़्यादा जो मन है वो डांस में लगता है।
हाँ।
इधर आओ, कहाँ आ जा रही हो?
हाँ।
आ, ये बताइए आपका घर कहाँ हुआ?
कलकत्ता।
कोलकाता की रहने वाली, बिहार कब से आई यहाँ?
सात महीना हो गया मेरा।
सात महीना हो गया। तो इससे पहले आप क्या कर रही थी बंगाल में?
क्या करते हो, उसका पापा ही काम कर रहा था। उसका का एक्सीडेंट उसका पापा का हो गया ना, माथा में लग गया एकदम पोस्टर से माथा में, तो उसका दिमाग थोड़ा कम हो गया है, तो इसीलिए काम धंधा भी उसको मन नहीं करता करने का।
अच्छा, उसके पापा क्या काम कर रहे थे? हाँ हाँ, हम्म, अच्छा, तो आप काम करती हैं यहाँ आके, क्या करती है आप?
डांस करते हैं मैं भी।
अच्छा, डांस करती है आके और बच्ची को भी डांस करा रही है।
उसको हम डांस नहीं करा रहे थे, मतलब एगो लेडीज़ कम हो गया था ना इसमें, इसलिए वो गई ना, उस दिन से ही viral हो गई है।
हाँ हाँ, अच्छा, तो आपके साथ ऐसा क्या मजबूरी हुआ कि आपको आ, कहीं ना कहीं आपके जगह और भी अनेकों महिलाएं हैं जो आत्मनिर्भर बन रही है, कई जगहों पर काम करके पैसे कमा रही है, लेकिन क्या ऐसा मजबूरी है कि मुझे arkestra में ही जाके डांस करना चाहिए? और भी तमाम जगहों पर अगर आप चाहें तो आपको रोज़गार मिल सकता है, चाहे वो साड़ी का दुकान हो, कपड़ा का कहीं भी दुकान हो, वहाँ पर भी महिलाओं को जॉब मिल जाता है, लेकिन फिर भी इस फील्ड में आने का मकसद क्या? मतलब
तो मतलब छोटा बच्चा है ना, इसीलिए हम कुछ काम नहीं कर सकते।
हाँ, कुछ काम नहीं कर, वहाँ घर परिवार के लोग नहीं बोले कि बिहार क्यों जा रही हो डांस करने के लिए?
कोई वैल्यू नहीं करते घर का आदमी लोग।
तो डांस कर रही है, ये कर रही है तो कोई खाने का नहीं ना देगा हम लोग को बोलिए।
कोई खाने का नहीं देगा तो, तो आप डांस ही करेगी।
हम्म।
अच्छा, आप तो डांस कर रही है, मान लीजिए अच्छा है, लेकिन आप जो पैसा कमा रही है उससे आप चाहती तो बेटी को पढ़ा सकती है। पढ़ाई लिखाई बेटी का छुड़वा के आप डांस करा रही है, ये बताइए कहाँ तक सही है?
वो डांस नहीं करती अभी, वो एक ही दिन खाली डांस की है।
हम्म हम्म एक ही दिन डांस की है, बाकी दिन डांस नहीं करती है।
हाँ नहीं।
लेकिन अभी तो इनका वीडियो बहुत सारा वायरल हो रहा है, जाके ये डांस कर रही है बहुत सारे जगहों पर।
वो हम सुन रहे हैं।
तो आप इसका चाहते तो स्कूल वगैरह में नाम लिखवा देते, ट्यूशन पढ़वाते तो बच्ची पढ़ाई लिखाई करती, तो हो सकता है कि आने वाले समय में आपका नाम रोशन कर देती, आपको इस फील्ड में काम नहीं करना पड़ता, आपको यहाँ से मतलब छुटकारा मिल जाता।
बात सही है।
तो आप कभी सोचते नहीं है कि बच्चों को पढ़ाना चाहिए? क्योंकि बाकी बच्चे को आप देखती होगी बारह साल की उम्र में बाकी बच्चे पढ़ाई करते हैं।
बहुत सोचते क्या करें बोलिए।
कितना कमाती है एक दिन का, कितना मिलता है आपको?
पंद्रह सौ।
पंद्रह सौ रुपया एक दिन का मिल जाता है। तो पंद्रह सौ रुपया से चाहे तो इनका अच्छा स्कूल में आप नाम लिखवा सकती है, कॉपी कलम किताब खरीद के दे सकती है, पढ़ा सकती है। अगर आपसे नहीं होता है तो हम लोग मदद करेंगे। आप माने अगर आप चाहती है कि बेटी को पढ़ाए तो पढ़ाएंगे।
हाँ पढ़ाएंगे।
वादा कीजिए कैमरा के सामने कि हम बच्ची को पढ़ाएंगे।
हाँ हम वादा कर रहे हैं हम पढ़ाएंगे।
क्योंकि सोचिए आज ये बच्ची जाके डांस कर रही है, समाज के लोग देखेंगे इस पे कितना बुरा प्रभाव पड़ेगा। हाँ, समाज के लोग क्या देखकर सोचेंगे कि भाई ये बच्ची को पढ़ाई लिखाई करना चाहिए, ये जाके डांस कर रही है। ना क्या बनोगे आगे?
हीरोइन।
हीरोइन बनना है। मतलब ये बचपन से ही बोलती है कि हीरोइन बनना है, पढ़ाई लिखाई में मन नहीं लगता है।
नहीं उसको पढ़ाई लिखाई में मन ही नहीं लगता है।
हाँ, तो ये रील्स वगैरह भी बनाती है क्या अभी इंस्टाग्राम इंस्टाग्राम पे?
नहीं अभी कुछ नहीं।
कुछ नहीं। तो देखिए एक चीज़ आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप बंगाल की रहने वाली है और मजबूरी है आपके साथ कि यहाँ के डांस कर रही है, लेकिन जो पैसा कम से कम आ रहा है तो कोशिश कीजिए कि बच्चों को पढ़ाएं ताकि बच्ची आपके आगे बढ़े।
हाँ। हम्म।
और कितने बच्चे आपके पास?
मेरा तीन बच्चे हैं।
और कौन, मतलब इससे छोटी है?
हाँ छोटा छोटा दो भाई है उसका।
अच्छा, दो भाई हैं। यहाँ आने के बाद आपके सर पे देखा जा सकता है कुछ निशान भी है, कैसे हुआ है ये?
वो थोड़ा झगड़ा हो गया।
किससे झगड़ा हुआ है?
वो मलकिनी से।
अच्छा, वहाँ पहले जहाँ काम कर रही थी वहाँ झगड़ा हो गया है और आपको मारे पीटे भी लोग हैं क्या?
हाँ वो लोग मारा लोग भी।
मतलब बंगाल से इतना दूर आने के बाद भी बहुत सारा दिक्कत परेशानी भी होता है, मतलब मारपीट भी लोग करते हैं।
हम्म।
यहाँ क्या कैसा मतलब माहौल लगता है? बहुत सारे लोग कहते हैं कि यहाँ आने के बाद डांस करने के जहाँ आप लोग जाते हैं वहाँ गोली बंदूक चलता है, क्या क्या चीज़ें होता है, ऐसा कुछ होता है क्या?
होता है तो क्या करे बोलिए ना, बर्दाश्त करना पड़ता है हम लोग को।
पढ़ाइएगा बच्ची को, वादा कीजिए, बच्ची के सामने कसम खाइए कि बच्ची को पढ़ाएंगे, आज से बच्ची डांस नहीं करेगी।
हाँ बच्ची को नहीं करेगी डांस पढ़ा।
कसम खा के बोलिए कि बच्ची को पढ़ाएंगे।
बच्ची को पढ़ाएंगे और डांस भी नहीं कराएंगे।
हम्म, अब डांस नहीं कराएंगे, क्योंकि इससे इनको देखकर समाज के और भी बच्चे कहीं ना कहीं बिगड़ जाएंगे और बदनामी होगा। तो इससे अच्छा है कि आपका जो पैसा आता है उस पैसे से इनको पढ़ाइए, नहीं तो हमारा कंटेक्ट नंबर ले लीजिए, अगर आपको कॉपी कलम किताब कहीं भी ट्यूशन पे फी देना होगा तो हम लोग मदद करेंगे।
ठीक है।
ठीक है।
हम्म।
आ, चलिए, बाकी आपने देखा होगा कि ये वही बच्ची है जो बंगाल से आके बिहार के सिवान ज़िले में ये लोग रहती है और डांस करती है।
हालांकि इसमें देखा जाए तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये बच्ची काफ़ी छोटी है, इस उम्र में आप बाकी बच्चे को पढ़ाई लिखाई करते हुए देखते होंगे, लेकिन इनके साथ इनकी माँ का कहना है कि बहुत सारा मजबूरी है कि ये डांस करती है। लेकिन हम लोग के तरफ से बस ये प्रयास है कि ये बच्ची जो है डांस न करके बल्कि अभी के समय ये पढ़ाई लिखाई करे ताकि अ, कहीं ना कहीं समाज में एक अच्छा संदेश जा पाए। बाकी इस वीडियो को देखकर आप लोग क्या सोचते हैं अपनी राय हमें ज़रूर दें। आप हमारे साथ जुड़े रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।